नमस्कार राम दोस्तों, मैं हूं Bp Albela और हमारे इस BP Albela YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं कुछ एनिमल और कुछ पक्षी उनकी मिमिक्री करने जा रहा हूं, उनकी आवाज़ निकालने जा रहा हूं। बस आप वीडियो में बने रहिए। दोस्तों हमने प्रयास किया है कि कुछ पक्षी का आवाज़ निकाले, कुछ एनिमल, कुछ जानवर का आवाज़ निकालें। तो दोस्तों आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आवाज़ कैसा लगा। दोस्तों बस एक प्रयास है। सबसे पहले पक्षी में जो कौवा होता है, कौवा वो बोलता है, देखिए। देखिए थोड़ा पतला, थोड़ा मोटा, ज़्यादा प्रयास नहीं किया है, फिर भी कोशिश कर रहा हूँ। जैसे कौवा बोलता है बैठ के, और थोड़ा एक मोटा भी बोलता है। और दोस्तों इनके बाद पक्षी में दोस्तों मैं ज़्यादा नहीं जानता हूँ, एक ही कौवा की आवाज़ सीखा है थोड़ा बहुत, वो भी आप लोग लोगों की आशीर्वाद से। और जैसे जानवरों में हो गया दोस्तों, जैसे देखिए डॉग होता है। अच्छा, डॉग का जो बच्चा होता है, कुत्ता का बच्चा जो होता है वो छोटा रहता है तो कैसे भौंकता है देखिए। अगर आ, अस, उसकी माँ आती है तो कैसे बोलता है देखिए। उसका कान ऐठिए तो कैसे करेगा, ऐसा कुछ होता है दोस्तों। और जब कोई उसे खिलाने जाए और अनजान अनजान आदमी हो तो देखिए कैसे भौंकेगा। तो दोस्तों कुछ ऐसे भौंकते हैं। आ, जो बड़े होते हैं उनकी तो आवाज़ आप देखिए, बड़े। आ, दोस्तों आ, कहते हैं गांव में कि रोते हैं कुत्ता तो कैसे रोते हैं देखिए।
तो दोस्तों कुछ ऐसा होता है। अच्छे इधर से कुत्ता है और उधर से कुतिया आ जाए, दोनों में लड़ाई, कुत्ता भौंक रहा है, कुतिया, तो दोस्तों कुछ ऐसा होता है। और दोस्तों जैसे घोड़ा, घोड़ा की आवाज़ है, घोड़ा। ओ, प्रयास किया जैसे दोस्तों यहाँ से निकालते हैं तो आ, बहुत भार पड़ता है दोस्तों। जैसे देखिए, जैसे दोस्तों मैं भी प्रयास कर रहा हूँ, निकालने का रियाज कर रहा हूँ, तो थोड़ा बहुत निकाल लेता हूँ दोस्तों। उसकी आवाज़ यहीं से निकलती है। देखिए इसको हल्का सा आप सीख भी सकते हैं, मैं खुद सीख रहा हूँ, लेकिन आप देखकर वीडियो आप मुझसे अच्छा निकाल सकते हैं दोस्तों। जैसे बोल रहा है घोड़ा, तो दोस्तों कुछ ऐसा होता है। और जो घोड़ा चढ़ते हैं तो कैसे फूकते हैं देखिए। और जो गाय माता होती है दोस्तों वो एक यहाँ फंस रहा है। अब देखिए, और एक हमारे गांव में जो होती है भैंस, और उसका जो बाछा होता है, पानी उसे बोलते हैं, तो वो कैसे देखिए वो करे, ओ, ओ अब बोलेगी। तो दोस्तों कुछ ऐसा होता है। दोस्तों प्रयास कर रहा हूँ तो सोचा कि वीडियो बना दोस्तों रियाज करते हुए, और आप लोग भी रियाज कर सकें। और मैं तो प्रयास कर रहा हूँ, थोड़ा बहुत निकाल रहा हूँ आप सभी की आशीर्वाद से। और दोस्तों इसके बाद देखिए एक होती है बिल्ली, बिल्ली कैसे बोलती है, आ, तो ऐसा कुछ आ, एक उधर से बिल्ली आए, एक इधर से, बीच में कुछ खाने वाला चीज़ है, तो कैसे झगड़ती है देखिए।
तो कुछ ऐसा होता है दोस्तों। और दोस्तों एक आवाज़ है आ, गोट बकरी का। वो बकरी कैसे बोलती है देखिए, <clears throat> अपने बच्चे को बुला रही। हाँ अब देखिए दोस्तों ये भी आवाज़ यहीं से निकलता है, देखिए ये हल्का सा हल्का सा इसे दबाइए और इसके बाद हाँ, जीभ थोड़ा देखिए देखिए ऐसे करेंगे तो आप भी आवाज़ सीख सकते हैं। और दोस्तों जो बोका होता है वो हमारे गांव में आ, तो कुछ दोस्तों ऐसा होता है। तो दोस्तों आप comment Mein bataiyega कि वीडियो kaisa laga। दोस्तों ये प्रयास था, एक रियाज था। आ, कोशिश करूंगा कि दोस्तों इससे भी अच्छा मिमिक्री करके आप सभी को सुना सकूं, दिखा सकूं। दोस्तों बस आप लोग प्यार आशीर्वाद बनाए रखिए और दोस्तों comment में आप ज़रूर बताइएगा कि वीडियो kaisa laga और कैसी आवाज़ थी, कहाँ कमी थी दोस्तों, तो आप लोग बताएंगे, हम सुधार करेंगे दोस्तों। जैसे कि हम रियाज कर रहे हैं और जो सीखना भी चाहते हैं ये वीडियो देखकर सीख भी सकते हैं।